गुड इवलिंग प्यारे बच्चो, मैं हूँ आपके एजुकेटर पूर्णे मातर सिंग, I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और स्कूल में जा रहे होंगे तो बच्चो, हम लोग करेंगे कारे पत्रक 25 जिसका सब्जेक्ट है समाजिक विज्ञान कक्षा आपकी दस्वी है, भारतिय अर्थ विवर्ष्था के शेत्रक के बारे में हम पढ़ रहे थे हमने 24 वक्षित, पिछली वक्षित में हमने देखा प्रात्मिक शेत्रक, द्वित्यक शेत्रक और त्रित्यक शेत्रक के बारे में जाना हमने ये भी जाना कि प्रात्मिक शित्रक में लगभग 49 प्रतिशत लोग काम कर रहे हैं लेकिन वो GDP में सिर्फ 15 प्रतिशत ही हिस्सा दे पा रहे हैं वही हमने देखा कि जो द्वित्तिक और तृत्तिक शेत्र है उसमें काम तो लगभग दोनों मिलकर 50% लोग काम करते हैं लेकिन GDP में उनकी हिस्सेदारी यानि कि जो हमें पैसा देते हैं वो 85% दे पाते हैं तो यहां पर यह देखो कि यहां पर काम बहुत लोग कर रहे हैं लेकिन output उतना नहीं आ रहे हैं ठीक है तो हम यहां कह सकते हैं कि यहां पर अलब बिरुजगारी है ठीक है अलब बिरुजगारी मैंने आपको समझाया था अलब बिरुजगारी क्या होती है जब किसी काम को उस इस काम को करने के लिए जितने लोग चाहिए होते हैं उससे जादा लोग कर रहे होते हैं अगर दो लोग हट भी जाए तो भी उस काम में कोई फरक नहीं पड़ने वाला तो उन दो लोगों की कोई productivity नहीं है productivity zero है यानि कि उनके आने से कोई production नहीं हो रहा है तो एग्री कल्च टाइम टू टाइम क्या करती रहती है रोजगार का सरजन करती रहती है तो कई ऐसी स्कीमें चलाती है इन में से एक स्कीम है जिसका नाम है माहत्मा गांधी राष्ट रोजगार योजना इसमें क्या होता है कि जैसे मानलों किसी गाउं में सड़क बन रही है या फिर का काम तो मिले गए मिलेगा और अगर सरकार ना दे पाए तो फिर सरकार को बिरोजगारी भता देना पड़ता है ठीक है काम ना दे पाए तो और ये जो काम होता है तो अपने ही गाओं में मिलता है उनको या असपास के शित्र में मिलता है और एक तिहाई रोजगार जो होता ह स्कीम के तहट जो महिलाओं के लिए शुरक्षित रहता है गरीबों में भी अती गरीब लोगों को रोजगान प्रतान करना इसका उदश्य रहता है तो देखो यह तो हो गया शोट टम के लिए कि हाँ योजन लागू कर दी और सो दिन का रोजगार मिल गया लेकिन एक तो रो तो उसके लिए उसको लोन मिलना चाहिए जो आसपास के शेत्र हैं उनमें उद्योगों की स्थापना होनी चाहिए अब जिस एरिया में मैं रहती हूँ यह एक उद्योगी के एरिया है तो यहां पे इसका फाइदा यह है कि जो लोग यहां पे जोब करते हैं ठीक है वो लो लिए उनको क्या मिळा उनको रोजग़ मिला उद्योग जब भी स्थापत होता है तो रोजगर ज्यादा जनरेट करता है ता ukamosi ke बत्रब्ध को स्थापना को और teacher 넣고 और शिक्षित हो तो चलिए, फर्स्ट कोश्चन देखेंगे, इसके फीचर्स लिखने है, मात्मा गांधी, राष्टे ग्रामीन, रोजगार गारंटी, योजना मन्रेगा, जिसका दूसरा नाम है, ठीक है, म, ग, र, ठीक है, 2005 की विशेश्चता है, एक तो ये 2005 में लागू किया गया था, 100 दि के रोजगार की गारंटी दी जाती है, रोजगार अगर उपलब नहीं कराने की स्थिति में बेरोजगारी भता दिया जाता है, गाउं में या आसपास के गाउं में रोजगार देना होता है, एक तीहाई रोजगार महिलाओं के लिए रक्षित होता है, अब चलते हैं नेक् रोजगार सरजन करने की आवशक्ता क्यों है क्रिशी में काफी बिरोजगारी है या फिर अलब बिरोजगारी है यहां पे काफी बिरोजगारी की जग है आप चाहो तो यहां पे आप अलब बिरोजगारी भी लिख सकते हैं ठीक है अलब बिरोजगारी है ठीक है बिरोजगार है ऐसे बहुत से लोग हैं जिनके पास बिल्कुल भी कार्रें नहीं है इस्तिति को देखते वे और अधिक रोजगार सरजित करने के आवशकता है रोजगार सरजन करने के लिए कुछ अन्य उपए सुझाइए अर्ध ग्रामिन शेत्रों में धगू को स्थापित करना स्वेम स उसरे के लिए फंड पैसे अरेंज कर सके लोन की विवस्था कर सके लोग उन लोगों को प्रुसाहित करने के लिए नए विचार जो रोजगार पैदा कर सकते हो उनको बढ़ावा देना चाहिए ठीक है अब यहाँ पर देखो यह तो होगी यहां तक होगी आपकी पुरी व को मिशन बताने वाली हूं तो बच्चा देखो आप लोगों के स्कूल री ओपन हो गए हैं तो आपको कभी ओफ लाइन पढ़ना है कभी ओनलाइन पढ़ना है तो बहुत सारे डाउट भी आपके दिमाग में आते होंगे तो आपको बिल्कुल भी फिक्र करने की जरुरत नही है अनकेडमी पे आप बिल्कुल फ्री में पूछ सकते हैं अपने डाउट्स को और डाउट्स का विदिन ए सेकिंड वीडियो सोलिशन आपको मिलेगा और साथ में अगर आप पांच डाउट पूछते हैं सिरफ पांच अगर आप डाउट पूछ लेते हैं तो आपको साथ दिन के लिए अनकेडमी का प्लस का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री मिलेगा तो यह 29 अगस से जो यह उफर है आपका यह 29 अगस से 5 सेप्टेंबर तक वैलिड है ओके बच्चा तो आप डाउट पूछेंगे कैसे पहली बात तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रि ओके बच्चा तो यहां पर देखो आपको ऐसी स्क्रिण मिलेगी जहां पर आप डाउट एंड सोल्यूशन को क्लिक कर सकते हैं आप इस स्क्रिण पे पहुंच जाएंगे तो आप अपनी बुक में से फोटो कीच सकते हैं या फिर बुक का पहले ही स्क्रिण शोट लेके पोस्ट कर देंगे पोस्ट करने पर आप से पूछा जाएगा कि यह कोशन कौन से सबजेक्ट का है साइस का या मैथमेटिक्स का तो अभी मैंने मैथमेटिक्स का पूछा हुआ है तो मैंने मैथ को सेलेक्ट कर लिया है मैथ को आप सेलेक्ट कर लेना ओके उसके बाद आप तो यहां पर आपके educator, best of the educator, आपको solution करके दिखाएंगे, तो बहुत ही अच्छा यह आपका doubt दूर करने का तरीका है, और साथ में आपको plus का subscription तो मिलेगा ही, ध्यान रहे बच्चा, link मैंने description में दिया हुआ है, और doubt पूछने के लिए आप code use करेंगे, पूर्णिमा 10, ओके बच्चा, तो यह काफी important information थी, क्योंकि अभी आपके doubt तो आने ही वाले हैं, कितने दिनों के लरुजगर परदान करता है, 150 दिन के लिए, 100 दिन के लिए, 110 के लिए, 90 के लिए, तो आपको answer बताना है comment में, ठीक है, अगर आपको कोई doubt है, तो आप comment करके ओके बच्चो और thank you, have a nice day, may God bless you, अच्छे से पढ़ते रहो, आगे पढ़ते रहो